रहो, आप रहो।
तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ मैं आपसे पूछ रहा हूँ प्यारे भाई कि आप कह रहे हो मैंने चलो सुना दो फिर, मैं वही तो पूछ रहा हूँ आपके सवाल पे, आप मुझसे पूछते हो मैंने जवाब दे दिया।
मेरी बात तो सुनो यार। हाँ नहीं नहीं।
चलो मैं अब सुनता हूँ, मैं जवाब नहीं दे रहा, सुन रहा हूँ।
हाँ तो, तो चलो वादे यानी वादे ज्यादा है या वैदे ज्यादा है, ये बताओ।
जी, बोलिए। भई मुझे क्या पता मैं गिनती करके थोड़ी ना बैठा हूँ कि क्या ज़्यादा है, क्या नहीं।
नहीं पर एक आप स्कॉलर है, अच्छा खासा।
स्कॉलर किसने ओ <laughs>
नहीं नहीं, एक बात तो समझो मेरी कि बात
मुबारक आमिर भाई।
<laughs>
बात बात तो समझो मेरी कि
ओ मैं स्कॉलर नहीं हूँ भाई, मेरे किस मेरे किस लहजे से, मेरे किस बिहेवियर से आपको लगा मैं स्कॉलर हूँ? किसने कह दिया मैं स्कॉलर?
नहीं नहीं, ये ये लहजे से मुझे लगा कि आपका आप नॉलेजेबल हो।
नहीं भाई, मैं नहीं हूँ भाई, नहीं भाई, मैं नहीं
बराबर। मैंने सुना है आपको, आप नॉलेजेबल बंदे हो, ये पक्की बात है। देखो अभी वो शर्मा जी आए थे, शर्मा जी आए थे ना,
अच्छा, उसका फिर जवाब ले लो ना। हाँ, हाँ। जी, जी। हुँ, हुँ। जी, जी। बोलो।
अभी अपने शर्मा जी आए थे, तो उस टाइम पे जो शंकराचार्य जी की और जो वेदों की आपकी आपने जो बात की थी, फिर वो बाद में वो साइंस, अभी अनिल भाई आए, अ, नहीं अनिल भाई से आगे एक बंदा आया, तो वो साइंस के ऊपर भी आपने बात करी, वो नासा का हवाला दिया आपने।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये ये तो बात
हुँ, हुँ।
आरिफ भाई, आरिफ भाई जी, आरिफ भाई माशाल्लाह आप एक घंटा डेढ़ घंटे से स्ट्रीम देख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है।
होती है इनकी।
आप आपका सवाल कर लीजिए आप, ठीक है, आप सवाल कर लीजिए
नहीं नहीं। हाँ तो
अब अ,
कि आपने क्यों,
हाँ तो
ये बात आपने मैं हाँ, मैं इनको जवाब
आपको क्या, आप,
नहीं
देता हूँ इस चीज़ का भी।
आपको क्या प्रॉब्लम है? जी।
ये जो बात कर रहे हैं ना कि आपने ये किया, वो किया, वो किया।
नहीं
आरिफ़ भाई, क्या ये ति क्या क्या सुन लेना 1 मिनट, एक बताता हूँ, आपका जवाब देने लगा हूँ ना।
नहीं नहीं हाँ तो मैं तो आपने हाँ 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 हाँ
आप कह रहे हैं ना कि आपने ये सुना, ये सुना, ये सुना तो लिहाज़ा आप स्कॉलर हैं या आपके पास नॉलेज है, ठीक है ना?
हाँ
ये इसलिए लगा ना आपको, तो मैं आपको बता देता हूँ, Quran की एक आयत है, अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़ौक़ कुल्लु ज़ी इल्मिन अलीम, हर इल्म वाले से ऊपर एक इल्म वाला होता है, हर जानने वाले से ज़्यादा ज्ञानी होता है, हर ज्ञानी का गुरु होता है। तो इससे मुराद ये समझें कि ज़रूरी नहीं है हर सवाल का जवाब मेरे पास हो, मैं ये तो कभी भी क्लेम नहीं किया कि आप मुझसे कुछ पूछेंगे तो मैं वो होऊँगा।
हाँ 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 नहीं नहीं, ये तो ये तो आपने सच बात बताई कि कोई ये क्लेम करे कि भाई मैं ही सबसे आला हूँ और मैं ही सबसे वो हूँ, तो ये तो फिर अ, समझ लो कि गलत हो जाएगा।
जी। हाँ।
हाँ, ये तो ये तो बात जो अ, यानी कि जो सच्चाई से और एक्सेप्ट करके जो चलने वाला बंदा होगा ना, वो ये बात को स्वीकार लेगा कि भाई अपने से ऊपर भी हर लाइन में, किसी भी लाइन में हो सकता है, ऐसा नामुमकिन नहीं है।
हुँ।
तो छोड़ो इसमें, मैं छोड़ा यानी कि यही वजह कि अल्लाह ने धमकाया बहुत है।
अच्छा, आप डर गए?
हाँ नहीं, यानी कि इसमें क्या है, एक एक बात तो ये, फिर दूसरी कि अल्लाह बंदों से मोहब्बत कितनी करता है।
आप डर गए? हुँ।
ये बताओ।
अच्छा। मुझे अभी तक समझ नहीं आई आपकी बात की।
वो तो हाँ, बात मेरी क्लियर कट है यार कि अल्लाह है वो अपने बंदों से मोहब्बत कितनी करता है, तो वो Quran से हदीस से कुछ अ, साबित होता होगा ना कि इतनी करता है।
हुँ। अच्छा। बहुत बहुत मोहब्बत करता है, बहुत। ये कहीं लिखा ये लिखा नहीं है कि कितनी करता है, ये कहीं भी नहीं लिखा।
कितनी करता है?
अल्लाह बहुत मोहब्बत करता है, बहुत।
अच्छा,
हाँ।
नहीं लिखा है।
नहीं लिखा है। बता दें अगर लिखा है तो मुझे बता दें। मैंने तो नहीं पढ़ा।
हाँ, एक एक दूसरी बात कि islam जो है ना, वो यानी कि अ, अ, इसका क्या है कि झूठ साइड में झूठ बहुत चलाता है।
हुँ। हुँ। अच्छा, झूठ चलाता है?
हाँ हाँ।
ठीक है। क्या
क्या क्या ये सुनना है आपको?
क्या चीज़ क्या चीज़ चलाता है? मुझे आपकी समझ ही नहीं आ रही भाई।
भी
आप एकदम सुनो, पहले आप मोहब्बत वाद वादा वईद से निकले, फिर मोहब्बत और अज़ाब से निकले, फिर आप हुँ।
अरे मैं हाँ, तो उसका जवाब नहीं दिया, मेरी बात सुनो, उसका जवाब आपने नहीं दिया, मैंने बात को पॉइंट को छोड़ दिया, बराबर।
अच्छा। मुझे समझ ही नहीं आया तो जवाब जवाब उस चीज़ का दिया जाता है जो समझ आए। आप चाइनीज़ में लिख के मुझे कोई क्वेश्चन देंगे, मैं उसका जवाब कैसे दूँगा? बाद में आप ये कहेंगे जवाब नहीं दिया। भई मुझे समझ ही नहीं आती।
नहीं, मैं
हैं कि यार मन तुर्की कि यार मन तुर्की व मन तुर्की नमी दानम।
मैं हिंदी
मेरा तुर्की का कोई दोस्त बन जाए, वो मेरे साथ तुर्की बोले तो मैं घंटा जवाब दूँगा भाई तेरे क्या जवाब
हाँ तो बात बात अभी देखो, मैं आपको समझा देता हूँ कि जो वादे और वायदों का जो मैंने पूछा ना,
हाँ। हुँ।
वो वो सवाल का ताल्लुक मेरे ये सवाल से है, दोनों जॉइंट है, कनेक्टिंग है दोनों, कि उसमें अगर आपने मेरे को जवाब दिया होता कि भाई व- वायदे ज्यादा है या वादे ज्यादा है, तो फिर यही बात पे मैं आने वाला था, दूसरी बात नहीं थी।
अच्छा।
फिर मैं ये बोलता हूँ कि अभी मैं जो आपको बात बताऊंगा ना, तो आप ये बोलेंगे कि हाँ ये मैंने सुना है, आप पक्का बोलेंगे, लेकिन लिखा नहीं है तो सुना कहाँ से, तो ये झूठ हुआ ना।
हुँ। हुँ। कौन-सा? क्या चीज़? क्या चीज़ झूठ हुई?
अभी आप ईमानदारी से बताना, और अपने व्यूअर जितने muslim भाई जो सुन रहे हैं ना, मुसलमान, वो भी दिल पे हाथ रख के मैं जो बताने वाला हूँ ना, वो बात एक्सेप्ट कर ले कि नहीं इस- अपने सुना तो था ये, बराबर।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हुँ। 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 हुँ।
तो मेरे मैं छोड़ा नहीं, यही सब पॉइंटों की वजह से छोड़ा कि जो लिखा नहीं है तो वो बाजार में चलाने का क्या मतलब।
अच्छा। <chuckles> यानी आप क्या बताना है? यानी वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, वो वाली?
हाँ बराबर।
<chuckles>
नहीं नहीं, बात समझो, वो बहुत छोटी बात नहीं है वो।
हुँ।
हेलो।
आपको पता है अल्लाह के रसूल अल आपको पता है अल्लाह के रसूल की हदीस क्या है एक? सही मुस्लिम में।
क्या है? हाँ बोलो।
एक हदीस सुनाता हूँ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, "मन कज़्ज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलियतबव्वा मक़अदहु मिनन नार।"
हाँ हाँ।
रसूल के नाम लेकर जो झूठ बोलेगा, उसका ठिकाना जहन्नुम है।
हाँ।
एक ये हदीस, दूसरी सुन लो, ये भी सही बुखारी मुस्लिम के अंदर है। कफ़ा बिल मरई कज़बन अन युहद्दिस बिकुल्लि मा समिआ। झूठे बंदे के लिए ये बात काफ़ी है कि वो सुनी-सुनाई बात को आगे कर दे। अब islam ने तो ये कानून बनाया था। अब लोगों ने अपनी तरफ से बातें बनाकर अगर डाल दी हैं, तो islam का क्या कसूर है उसमें कि islam छोड़ दिया।
हाँ।
तो तहकीक करते, पता करते कि लोगों ने झूठ बोला है या islam ने बोला है। वाह भई वाह!
नहीं पर, पर बात सुन बात सुनो मेरी।
हाँ।
अभी 190 करोड़ लोग हैं islam के, समझो मुसलमान 190 करोड़ है, बराबर?
हुँ। हुँ। हुँ।
हेलो।
जी, जी, बराबर है। पूरे गिनती कर ली है मैंने, बराबर है।
हाँ। हाँ, एक आप मैं ऐसा कंफर्म नहीं कह सकता, एक अंदाजा है कि चलो 190 करोड़ है, उसमें से खाली एक ही बंदा बोले कि भाई ये जितने भी लोग सब बोल रहे हैं ये सब गलत है और जो मैं बोल रहा हूँ बस वही फाइनल है, वही Quran हदीस से है और बाकी सब झूठा है, तो फिर वो एक बंदे की बात तो कौन मानेगा?
हाँ। हुँ। हुँ। हुँ।
अक्सरियत पे जाएगा ना लोग।
आरिफ भाई आरिफ भाई, islam के अंदर अक्सरियत Quran आप पढ़े हैं?
हाँ।
Quran ट्रांसलेशन के साथ पढ़े हैं? चलें, पहले ये पूछ लेता हूँ।
हाँ, पढ़ा हूँ।
पढ़े हैं? Quran के अंदर आपने आयत नहीं पढ़ी थी कि वला तत्तबि वला तत्तबि अक्सरहुम मन फ़िल अर्दि कि अक्सरियत की पैरवी ज़मीन के अंदर कभी भी नहीं करनी।
हाँ।
मेजॉरिटी माइट इज़ राइट का उसूल Quran में नहीं है। कि जिसकी लाठी उसकी भैंस या मेजॉरिटी सही होगी।
हाँ।
आपका उसूल ही गलत था और आपने islam छोड़ दिया मेरे भाई आरिफ। आप किसी जगह पर Quran में ये तो दिखाओ ना कि ये लिखा हो कि जो ज़्यादा लोग होंगे, अक्सरियत होगी, उनकी बात को मानना।
अरे भाई नहीं, बात यही है, मैंने अक्सर बयानों में अक्सर मौलानाओं से सुना है, अक्सर बोले तो 90 यानी कि नब्बे फीसद ऐसी।
तो भाई तो भाई आपने सुना, मैंने सुन ली आपकी बात, आपकी बात की बेस मैं समझ गया हूँ। आप जो बेस बयान कर रहे हो, बार-बार बार-बार रिपीट करोगे, उसमें ज़्यादा करोगे, फ़ायदा कोई नहीं।
हाँ। हाँ। हाँ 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 हाँ, मैं समझता हूँ।
आपकी बेस मैं समझ गया।
हाँ।
अच्छा, जो मौलाना का, जो स्कॉलर का आप बात सुना, अब आप मुझे भी स्कॉलर बना रहे हैं, इसी तरह का कोई स्कॉलर मेरी तरह का कोई स्कॉलर आपको मिल गया हो।
तो नहीं, आपको स्कॉलर वो तो समझोगे निकल गया मेरे मुंह से ऐसे ही अल्फाज के।
आरिफ भाई सुन लीजिए, आरिफ भाई, आरिफ भाई सुन लीजिए आप, एक मिनट दीजिए, सुन लीजिए। आमिर भाई बोलिए।
हाँ बोलो।
हुँ, हाँ। हाँ, अरे भाई, जो स्कॉलर्स हैं वो बात कर रहे हैं, ये वेरीफाई करने के लिए नहीं ज़रूरी नहीं है कि जो स्कॉलर्स बात कर रहे हैं वो बात ठीक होगी।
हाँ।
हो सकता है ठीक हो, हो सकता है गलत हो। आपको तो काउंटर वेरीफाई करना चाहिए था भाई। मुझे तो दुख हो रहा है आरिफ भाई कि आपने जिस चीज़ के ऊपर islam छोड़ा, वो वो आपसे मुतल्लिक थी, लोगों से मुतल्लिक नहीं थी।
नहीं।
मिसाल के तौर पर आप मुझे ये बताओ आरिफ भाई, आपके islam छोड़ा, अब भी दुनिया के अंदर क्या नॉन मुस्लिम भी धोखा नहीं दे रहे?
क्राइम नहीं कर रहे, स्ट्रीट क्राइम नहीं है, तो दुनिया छोड़ दोगे क्या?
नहीं, वो सब हो रहा है, मेरी बात सुनो, पर वहाँ है ना कोई क्लेम नहीं करता किसी भी चीज का, बराबर।
हुँ। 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 क्लेम क्लेम नहीं करता तो islam ने कहाँ क्लेम किया? islam ने कहाँ क्लेम किया है?
islam ने क्लेम किया है।
क्या क्लेम किया है?
अभी बात बात सुनो कि कोई भी अभी अपने थोड़ी देर पहले बात हुई ना कि भाई कोई बंदा ये कहे कि भाई मैं ही आला हूँ और मैं ही सबसे अफजल हूँ, तो फिर क्या होगा?
हुँ। हुँ। हाँ। हुँ।
झगड़ा होगा।
हुँ, वो झूठा है ना, गलत है वो गलत है वो, बिल्कुल।
बराबर। हाँ
जो ऐसा कहेगा मैं सबसे ऊपर हूँ, सबसे आला हूँ, ठीक है? और हो भी नबी भी ना हो, गैर नबी हो, ठीक है?
हाँ हाँ
अ, ये तो नबियों नबियों के लिए जायज़ नहीं है कि वो ये कहें अपने लिए कि हम सबसे आला हैं, नबियों के लिए भी, आजिज़ी इनकिसारी का हुक्म है, ठीक है?
हाँ।
तो मैं आपसे कह रहा हूँ मेरे भाई, आप अ, टाइम वेस्ट हो रहा है टाइम वेस्ट हो रहा है।
तो एक एक मिनट, तो एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
हाँ।
तो islam ये कहता है ना कि islam ही सच्चा है और अल्लाह एक ही माबूद है और ये सब जो है Quran है वही एक आगे जो तीन किताबें आई इसके बाद में जो Quran है वही बस फाइनल किताब है, आसमानी किताब है।
हुँ। हाँ, बिल्कुल।
और दूसरी जो भी किताबें दुनिया में जितने भी मजहब है, तो ये क्लेम हो गया ना।
वो कौन-सी आई? वो वो कौन-सी आई? वो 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 आप ExmUslim है ना बताएँ जो इस Quran से पहले किताबें आई उनका नाम क्या है? आप कह रहे हैं 3 हैं, बताएँ 3 के नाम बताएँ।
इंजील, तौरात, जबूर।
हाँ, ठीक है। तो क्या है उनको?
हाँ, तो ये तीन किताबें थी पहले की और लास्ट में आई Quran, बराबर।
क्या मसला हुआ उनमें? हाँ। ठीक है, ओके, बराबर।
तो फिर तो अभी समझो कि कोई भी जगह पे बाजार लगा है, कुछ भी है, तो कोई कोई दुकान वाला माइक लगा के ये बोले कि भाई मेरा ही सामान सबसे अच्छा है और बाकी सब बकवास है, तो फिर झगड़ा नहीं होगा तो क्या होगा?
हुँ। हाँ। हाँ। अच्छा, यानी आप कैसे
आरिफ भाई, आरिफ भाई, अगर कोई कोई सामान बेच रहा है तो आपका भी फर्ज बनता है कि टेस्ट करे उसको जाकर कि सच में ये सच बोल रहा है या नहीं।
हुँ। अच्छा हाँ, एक चीज़ मैं बता हाँ, ज़बरदस्त एक चीज़ बताता हूँ।
अगर सच बोल रहा है तो जी जी आमिर भाई बोलिए।
आरिफ भाई, क्वालिटी एश्योरेंस का पता है आपको जो फूड अथॉरिटी होती है, क्वालिटी एश्योरेंस मुल्कों के अंदर डिपार्टमेंट है, फूड अथॉरिटी होता है, पता है आपको?
हाँ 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 हाँ।
हैं? उसके पास ये जस्टिफिकेशन होती है, उसके पास ये अथॉरिटी होती है कि वो ये सील कर सकता है ऐसी किसी दुकान को कि जो गलत फूड बेच रहे हैं, एक्सपायरी चीज़ें बेच रहे हैं या इल्लीगल काम कर रहे हैं, ऐसे ही है?
हम्म।
वो उनको एक्सपोज़ करता है, उसकी ड्यूटी है। नबी की ड्यूटी होती है ये, वो झगड़ा नहीं होता। वो झगड़ों को खत्म करने के लिए आता है कि बताता है ये जो तुमने अपनी-अपनी दुकानदारियाँ खोली हुई हैं ना, ये जो लोगों के अंदर शिर्क फैला रहे हो, बिदअत फैला रहे हो, इत्तेहाद और इत्तेफ़ाक पर कायम करता है, Quran में ये चीज़ बयान हुई है।
नहीं, एक मेरी बात सुनो।
ठीक है?
नहीं नहीं नहीं, मैंने मौलानाओं से सुना है, मेरी बात सुनो, अभी उलमा जो बोलते
ये आपकी आखिरी बात होगी। अरे भाई, ये आपकी आखिरी बात होगी, ठीक है? उसके बाद इजाज़त देंगे आपसे, क्योंकि आप बेस नहीं बना रहे।
नहीं, ये तो थोड़ा चले यार, अभी तो मेरे बहुत सवाल थे और आप वो
आरिफ भाई, आरिफ भाई, आरिफ भाई सुनिए
भाई मेरा
माकूल जवाब नहीं दे पा रहे हैं।
सुनिए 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 आरिफ भाई, आरिफ
नहीं, वाक़ई जवाब नहीं दे पा रहे, यही समझें।
आप माकूल जवाब नहीं दे पा रहे हैं और अभी इससे भी बहुत बड़े सवाल थे मेरे।
जी आरिफ भाई, आरिफ भाई सुनिए सुनिए आरिफ भाई, आरिफ भाई ठीक है, आप सवाल करिए, सुनिए।
वो बड़ा वो जो बड़ा मगरमच्छ था ना आपका, 1 मिनट ज़रा, वो जो बड़ा मगरमच्छ है, वो पहले निकाले ना, ये चूहे जो छोड़ रहे हैं, शुरलियाँ, वो मगरमच्छ निकालें।
एक मिनट,
जो मगरमच्छ रखा है आपने।
नहीं नहीं, शांति से बात करो आप, इसमें यही प्रॉब्लम है कि पहले बात बात शुरू करने से पहले।
जी। तो मैं तो आप कह रहे हो, अभी कह रहे हो मुझे जवाब, आप कह रहे हो मुझे जवाब, अच्छा मुझे कह रहे थे, एक मिनट सुने जरा, एक मिनट मेरी बात सुने। जब आपने बात शुरू की थी, आपने कहा था मैं बहस नहीं करने आया।
हाँ।
मैंने आपको, आप मुझसे कैसे बात करेंगे, सुन लेना जरा, सुन लेना जरा, नीचे बैठे, आपका बहुत टाइम सुन लिया हमने, ठीक है।
हाँ, तो मैं तो एकदम
जो बोंगियां बोरिंग मुझे सुला दिया, ठीक है, नीचे बैठ जाएं आप। मुझे कहते हैं स्टार्ट में आके कि जनाब कैसे बात करेंगे, मैं बहस करने नहीं आया। मैंने कहा ठीक है, कैसे बात करेंगे? मैंने कहा जैसे आप करोगे तो वैसे ही तो कर रहा हूँ। आप कह रहे हो मेरे सवाल का जवाब ही नहीं दिया। जवाब मैं छनकना दूं भाई, क्या जवाब दूं आपको? आपकी समझ ही मुझे नहीं आ रही। आप बात को, आपको पता ही नहीं है कि आप बेस क्या बना रहे हैं। मैंने आपको मिसाल से समझाने की कोशिश की, ऊपर से आके मेरा सवाल का जवाब नहीं। मैं कह रहा हूं आखिरी बात रखें, फिर आगे से मुझे कहते हैं अभी तो मेरी बातों का जवाब नहीं, अभी तो मेरे पास बड़े बड़े सवाल पड़े हैं। तो भाई वो मगरमच्छ निकालो, आपको आखिरी बात करने का मैं मौका दे रहा हूं, वो मगरमच्छ निकालो पहले।
यानी एक एक बात है कि अभी जो islam चल रहा है पूरी दुनिया में, तो वो उलमाओं के उलमाओं के ऊपर चल रहा है ना।
हाँ। नहीं ना चल रहा, किसने कहा है नहीं चल रहा?
तो तो एक बात सुनो कि मस्जिद में Quran, मदरसे में Quran सिखाया नहीं
नहीं, किसने कहा?
ओ यार, ओ यार टाइम वेस्ट है, टाइम उसको पता ही नहीं है वो
जाएगा तो फिर।
आरिफ भाई जी देखिए, आरिफ भाई का आरिफ भाई का यही प्रॉब्लम है भाई कि ये मौलानाओं को, किसी और इंसान को सुनकर islam छोड़ दिए, Quran को नहीं पढ़े, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं सुने।
क्या कह रहा है भाई, निकाल। हम्म
इनका यही प्रॉब्लम है। ये जब से मौलानाओं की रट लगा रहे हैं, इंसान की रट लगा रहे हैं, Quran कभी पढ़े नहीं होंगे मेरे ख्याल से।
हम्म बिल्कुल, वो उस- उनको पता ही नहीं, वो कह रहे हैं जी आज जो islam है उलमा पे खड़ा है। मैं बता रहा हूँ कि उलमा हुज्जत नहीं है, मैं बता रहा हूँ कि झूठ क्या है, क्या मामला है, किस तरीके से चलना है, वो पिक ही नहीं कर रहे। उनकी सुई वहीं फंसी हुई है, उलमा जो है उनके ऊपर चल रहा है। भाई किसने कहा है? Quran ने कहा है, हदीस ने कहा है जी? मुझे लगता है वही तो बता रहा हूँ प्यारे भाई, अगर आप सुन रहे हो अभी, वही आपको बता रहा हूँ कि टाइम वेस्ट करने की बजाय आपको पहले दिन से सर्च करनी चाहिए थी। islam को समझने के लिए उलमा हुज्जत नहीं है, उलमा के दलाइल हुज्जत हैं। एक बंदा कह रहा है कि सत्तर माओं से ज्यादा प्यार करता है, आप उसको कोई हदीस निकालो। अभी हमारे सामने एक बंदा आया था ना, वो आके कहता है जी Quran में लिखा है आसमान पिलर्स के ऊपर खड़ा है, सतूनों पे खड़ा है। मैंने कहा आयत निकालो। अब आपकी जगह कोई बंदा होता वो उसकी मान लेता और उसकी मान के अपनी कॉपी पे नोट्स बना के कि जी मैं किसी muslim से जाके पूछूंगा, जैसे उस बेचारे ने बना लिया था कि muslim से जाके पूछूंगा Quran में लिखा है कि आप जो है ना वो आसमान। इसीलिए हम कहते हैं इन धंधा खोरों को, इन मुजरा करने वाली तवाइफों को जो अपने कोठों पर बैठकर लोगों के अंदर गलत इंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, बकवासी ExmUslims, इनको लाओ ना हमारे सामने। हमारे सामने आते हैं तो कयास को कसास कहते हैं, खबर अहाद की इनको डेफिनेशन नहीं पता होती और माइक म्यूट करना शुरू कर देते हैं अपना खुद ही कि हमारी आवाज नहीं निकल रही, और बहाने बनाकर डिबेट से भाग जाते हैं। इनके धंधे चौपट होंगे ना सामने आएंगे तो। आपको ये कॉपी पेंसिल पकड़ा के कहते हैं जी ये बात Quran में लिखी है, ये लिखी है, जब हम कहते हैं निकाल के बताओ, आपको पता ही कोई नहीं होती। इसीलिए मैं कह रहा था फोन अ फ्रेंड, अच्छा, ख़ैर सैम भाई सवा 3 घंटे हो चुके हैं।
जी।
और मैं चाह रहा हूँ कि मैं असल में ना मुझे थोड़ा-सा हेडेक वगैरह भी हो रही है, सुबह से ही ऑब्वियसली, मगर मैं चाह रहा था कि ऑब्वियसली फ्राइडे का हमने एक दिन रखा हुआ है, तो इवन दो कि मैंने अ, थोड़ा-सा ना अपना खाने-पीने का कर लिया था बंदोबस्त ताकि मैं थोड़ा-सा फ्रेश रहूँ, मगर थोड़ा-सा तबीयत मेरी बोझिल सी फ़ील हो रही है।
जी। जी।
तो कोशिश करते हैं इसको जल्दी ख़त्म कर लें, ठीक है?
जी।
और इजाज़त ले
रैप अप कर लेते हैं आमिर भाई, रैप अप कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि अगर कोई अगर आपको दिख रहा है कि अगर कोई हिंदू है तो आप एक ले लीजिए, ले ले सकते हैं, अगर कोई मुस्लिम है तो हम इजाजत ले लेंगे मुस्लिम भाइयों से।
रैप अप कर लेते अनिल अनिल भाई दुब अनिल भाई दोबारा आए हैं जिनको फ़ोन अ फ्रेंड करने का कहा था मैंने, उनको लेते हैं ज़रा।
ओहो।
जी। जी, अनिल भैया, कॉल हो गई समीर से?
भैया नमस्कार।
जी।
वो फ़ोन ही नहीं उठा रहे मेरा।
ओहो! अब फिर क्या करें?
नहीं अ, तो ये जो चार खंभों की जो ब- मैं बताया ना, चार खंभों पे जो अ, आसमान है, उसकी मैं आयत आपको नेक्स्ट स्ट्रीम में बता दूंगा, कोई इशू नहीं है पूछ के।
हाँ, हाँ। चलो चलो ठीक है, ऐसा कर लेते हैं, ठीक है।
हाँ मैं
अनिल भाई ऐसा भी करिए, आप ऐसा भी करिए, हो सका तो कभी बाइबल के भी रिसर्च करिए, आप टाइप कर सकते हैं गूगल में यही चीज, बाइबल में भी एक बार सर्च कर लीजिए, आप आइए, जरूर आइए दूसरी बार कि भाई
जी जी। अच्छा अच्छा, आप
अच्छा, एक और एक और
बाइबल
आप मतलब आप ये कहना चाहते हैं बाइबल में लिखी हुई है ये?
हाँ।
नहीं, आप सर्च कर लीजिए, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, आप सब सर्च कर लीजिए।
नहीं नहीं, आप ये कहना चाहते हैं जो चार खंभों पे आसमान है वो बाइबल में लिखी हुई है, आप ये कह रहे हैं?
मैं फिर से दोहराऊं मेरे अल्फाज, मैं बोल रहा हूँ कि आप सर्च कर लीजिए, मैं बोल रहा नहीं हूँ, आप सर्च कर
नहीं।
वो अच्छा, वो मैं सर्च कर लूंगा, कोई इशू नहीं है।
लीजिए, उसके बाद आइए फिर।
बाकी आपने मेरे को आप हाँ जी सर बताइए क्या कह रहे हैं?
अच्छा, अनिल हुँ। जी, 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 बोलें, बोलें। जी, जी, बोलें, बोलें मैंने आपको कुछ दिखाना है।
ऐसा है, आपसे आपसे सर कोई अलगाव नहीं है, कोई मैं से आपसे कोई मेरी वो कोई दुश्मनी नहीं है। ये एक अ, एक अ, वो कहते हैं हेल्दी एक डिस्कशन है, जो मैंने कुछ पढ़ा, मैंने किसी से सुना, आपने आप उसको क्लियर करेंगे तो बेटर रहेगा, और कोई बात नहीं है। बाकी है
वैसे अनिल भाई मैं एक चीज जी वैसे अनिल भाई एक चीज मैं आपको अभी कोट करना चाहता हूँ, जैसे कि आप सनातनी है, हिंदू है आप, तो वाल्मीकि रामायण वाल्मीकि रामायण में ऐसा कुछ इंसिडेंट आया है जहां पर बताया कि कुछ अर्थ का हिस्सा हाथी के सिर पर रखा हुआ है।
जी। हम्म।
क्या आप वाकिफ है ये चीज से?
नहीं नहीं, वाल्मीकि अ, रामायण जो है ना सर, देखो रामायण अ, वाल्मीकि रामायण में मुझे पता नहीं ऐसा लिखा होगा, आप मुझे रेफरेंस देंगे तो मैं चेक कर लूंगा। बाकी वाल्मीकि रामायण जो है सर महाकाव्य है, धर्म ग्रंथ नहीं है।
जी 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 मैं पढ़ के बता देता हूँ आपको।
हाँ
Valmiki Ramayana book number one chapter number forty verse number thirteen to fifteen. इसमें लिखा है इसमें लिखा है the great elephant Virupaksha bearing the eastern side of the earth's surface on his head, and when he gets tired, he moves his head, which causes the earthquake on earth.
जी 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 ji ji ji. hmm Hmm hmm.
Valmiki Ramayana.
अच्छा, चलें इनको वेद इनको वेद से भी दिखा देते हैं।
Okay okay okay.
Quran से तो इन्होंने ना ढूँढा, हम इनको वेद से दिखाते हैं, ठहरें ज़रा।
जी।
ये कह रहे हैं ना कि वो अ, बाद में आते हैं, तो ज़रा इनको वेद का दिखाते हैं, ताकि इनको हम बताएँ कि Quran का ज्ञान भी बड़ा ज़रूरी है और अपने धर्म का ज्ञान भी बड़ा ज़रूरी है।
बताएं। हम्म हम्म।
ये बहुत ज़रूरी है प्यारे भाई।
हम्म
आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है आपको?
हम्म
ठीक है?
हम्म।
हाँ, ये अब हम चलते हैं। ये आपके सामने बुक नंबर 9 है, बुक नंबर ऋग्वेद है, ऋग्वेद, ये देखिए ऋग्वेद, ऋग्वेद बुक नंबर 9 है, ठीक है?
क्या है ये? हम्म। अच्छा। बुक नंबर नाइन। हम्म।
और इसका आप ये समझ लें सेक्शन नंबर जो है वो 74 है, ये 74
नहीं सेक्शन नहीं होता सर, मंत्र होते हैं उसमें।
मन मंत्र आगे आता है ना, पहले बुक आती है फिर सेक्शन आता है उसके अंदर, ठीक है?
नहीं, सूक्त होता है वो सर, सूक्त मंत्र।
सु चलो चलो जो मान लो जो
हाँ ठीक है सर, वो इंग्लिश में बोल रहे हैं, आप हिंदी में बोल लीजिए।
हाँ, अच्छा, क्या मतलब ब- मंडल कौन मं, मंडल कौन सा बता रहे हैं?
मान लो, जो मान ठीक है, इसके मंत्र नंबर 2 में आते हैं।
नौ।
नहीं, मंडल बता बुक बता रहा हूँ, बुक नंबर 9 ठीक है?
हाँ। हाँ, मंडल मंडल होता है वो सर, उसको मंडल कहते हैं।
मंडल 9 कह लो मंडल 9 कह लो, आगे क्या होता है?
हाँ हाँ।
क्योंकि आप आपको जो सुनना चाह रहे हैं वो सुन क्या होता है आगे?
सूक्त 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 कहते हैं उसको।
सूक्त जो है वो है 74 ठीक है?
सेवेंटी फोर सूक्त आ गया। मंत्र कौन सा है सर?
हाँ, और मंत्र मंत्र है सेकंड, ठीक है? ये आपकी स्क्रीन पर।
मंत्र दूसरा आ गया। हम्म।
ये पढ़ें ज़रा, ये पढ़ें स्क्रीन के
हाँ, यहाँ सोम परमेश्वर प्रभु की प्राप्ति के लिए होता है, गतिशीलता के लिए होता है।
हुँ। जी, ये लिखा हुआ है कि a far extended pillar that supports the sky, the Soma stalk. आवाज़ आ रही है इनकी?
जी अनिल भाई क्या बोलेंगे आप?
आवाज़ आई है इनकी?
अनिल भाई कुछ बोलिए आप, सुनाई दे रहा है आपको?
हाँ। ये
मे, सर मेरे को सुनाई दे रहा है।
जी अनिल भाई
हाँ, ये तो
मेरे को
पढ़ लीजिए
मैंने कहा
मेरे को
आप।
मैंने कहा ये तो वेदों में ये तो वेदों में निकल आया कि आसमान जो है वो पिलर के ऊपर
नहीं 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 सर, आप ये ये आपका फर्जी है। मेरे पास वेद है, मैं मैंने वेद सूक्त खोल लिया है वो इससे।
फर्जी है?
हाँ सर, मैं शेयर कर देता हूँ उसको। मैं शेयर कर दे मैं शेयर शेयर कैसे होगा अभी देख।
शेयर करें। फर्जी फ, नहीं फर्जी एक मिनट, फर्जी से क्या एक मिनट एक मिनट पहले ये फर्जी क्लियर करना है, फर्जी से क्या मुराद है?
ये आप कोई वेबसाइट से फर्जी सुन रहे हो, मैं इससे उससे इससे हमारा कोई मतलब नहीं है।
ओह!
हाँ सर, ये वेबसाइट का, हाँ इससे हमारा कोई मतलब नहीं।
ओके, मैं मैं आपको दूसरी मैं आपको अच्छा इससे कोई मतलब नहीं है।
ये वे, हाँ वेबसाइट क्या है क्या नहीं, मैं आपको भेज रहा हूँ सर, मेरे पास हमारी जो आपको भेज रहा हूँ, कैसे भेजें इसको?
<laughs> अच्छा वेब अच्छा, अच्छा फिर निकल गए हैं।
हाँ
तो मेरे ख्याल से भेजते के चक्कर में निकल जाते हैं।
<laughs>
भेजने के चक्कर में वो निकल जाते हैं। अभी फिर आएँगे तो खत्म करते हैं भारत।
निकल जाए। ठीक है।
अच्छा, ExmUslims जो हैं, वो जब लिंक खोल-खोल के पता नहीं कहाँ-कहाँ की वेबसाइट से दिखा रहे होते हैं, तब वेबसाइट फर्जी नहीं होती टुनियो तब फर्जी नहीं होती। अत्तकिया इन सनातनिया, तब फर्जी नहीं होती। ये फर्जी तब होती है जब मुसलमान दिखाए। हाँ, तब सारी वेबसाइट कूड़ कबाड़ झूठो झूठ चुताली।
बिल्कुल।
गप्पें जितनी हैं वो सारी सच हो जाएंगी अगर वो islam के खिलाफ हों, तब सब सच है। सिर्फ जब islam आएगा ना तब ये कह देंगे कि जनाब ये नहीं ठीक है, ये नहीं ठीक जनाब। ये है मसला, असल में मसला जो है। बहरहाल खत्म करते हैं, बात काफी लंबी हो गई। सैम भाई मैं इसको एंड करना चाह रहा हूँ, टाइम काफी हो गया है, पीछे बहुत से लोग बैठे हैं जो बात करना चाह रहे थे, मगर मैं आपको एक चीज बता दूं दोस्तों, ये जो प्रोग्राम है ना convince me to become an ex Muslim, ये सिर्फ और सिर्फ नॉन मुस्लिम्स के लिए हम फिक्स कर रहे हैं।
जी आमिर भाई।
इसके बाद हम कोशिश करेंगे कि सिर्फ नॉन मुस्लिम्स आए, मुस्लिम्स इस स्ट्रीम के अंदर जुड़े ही नहीं, क्योंकि लिया ही नहीं जाएगा। सिंपल, जब लिया ही नहीं जाएगा तो जुड़ने का फायदा। आप बैठ के एंजॉय करें, आपको जो नॉलेज मिल रहा है, कोई इंफॉर्मेशन मिल रही है, रेफरेंसेस मिल रहे हैं, उसको नोट कर लें, ठीक है। तो ये बात है। क्या कहिएगा सैम भाई, क्या कहिएगा?
<laughs> अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, काफी बेहतरीन स्ट्रीम थी आमिर भाई ये।
<laughs>
अ, बहुत कुछ लोगों को सीखने और समझने के लिए मिला और बहुत से लोग आपसे मुतासिर भी हुए, आपको एग्री भी किया, आपको स्कॉलर भी बोला है, माशाअल्लाह।
ओए होए, ओए होए, अल्लाह माफ करे, अल्लाह ही माफ करे भाई।
यही अ, यही चीज अगर और बेहतर होती थी अगर कोई एक्स मुस्लिम्स आकर हमसे बात करते थे। ऐसे नहीं ये बोंगी एक्स मुस्लिम्स थे जो अपने नाम चेंज कर लेके आ गए थे, शायद वो थे या नहीं थे वो भी पता नहीं, गारंटी नहीं है उसकी भी।
हम्म, हम्म,
अगर कोई जेन्युइन जो हम जिसको बुला रहे हैं, हम जिसको कॉल आउट कर रहे हैं, अगर वो आकर बात करते हैं तो वो कुछ अच्छा रहता था। तो खैर छोड़िए, आज भी ये लोग कन्विंस नहीं कर पाए तो हम ऐसे ही स्ट्रीम करते रहेंगे, देखते हैं ये कब तक भागते हैं या फिर हमें कन्विंस करने की कोशिश करने के लिए कभी आते हैं।
हम्म,
तो हम तो यही दुआ करेंगे कि भाई आइए, कन्विंस करिए या फिर हमसे कन्विंस होकर चले जाइए आप।
जबरदस्त, जबरदस्त,
बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया सैम भाई, हमेशा की तरह मेरे साथ थे। और इंशाल्लाह नाजरीन, सैम भाई आपको इस सीरीज के अंदर हमेशा देखने को इंशाल्लाह, अल्लाह ताला इनको इसी तरह तौफीक देता रहे, बरकत दे, तो आपको हमेशा मिलते रहेंगे देखने को और आपको बहुत कुछ हिंदुइज्म के बारे में सीखने को मिलता रहेगा।
इंशाअल्लाह।
एक चीज। दूसरी चीज ये है कि इसको अब से हम फिक्स कर रहे हैं कि इसमें सवाए नॉन मुस्लिम के कोई और ना जुड़े, ठीक है। क्योंकि आप देखें, एक सनातनी आया है, वो आकर कहता है जनाब वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को लेते हैं, वो किसी और को लेते नहीं। तो हमने ये चीज करनी है अब कि हमने एक रूल बनाना है कि मुसलमान जितने हैं वो नीचे बैठकर सुने। आपने आके मोहब्बत करनी है, प्यार करना है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। एक दूसरा सेगमेंट हम रखेंगे जिसको मैं रखूंगा क्वेश्चन आंसर सेशन, ठीक है। क्वेश्चन आंसर सेशन रखूंगा, उसमें हम ओपन कर देंगे कि मुसलमानों को ले लें, या इससे मिलता जुलता को मैं टाइटल स्टार्ट करता हूं जिसमें सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को लिया जाए। मुसलमान islam की कोई बात दिल की करना चाहते हैं, कोई इस्लाही मौज़ूआत हैं उन पर बात करना चाहते हैं, उनको हम करें, ठीक है। नीचे जो एग्री करते हैं जरा कमेंट कर दें, मैं शुरू कर देता हूं कमेंट जो कर रहे हैं ताकि पब्लिक का भी रिकॉर्ड में बीच में आ जाए। लें जी, उमैर भट्ट साहब ने भी एग्री किया है और हमारी लीना सिस्टर ने भी एग्री कर लिया है। इससे ये होगा कि आपको काफी चीजें मुख्तलिफ सीखने को मिलेंगी। तो मुसलमानों का रश पड़ जाता है, इसको थोड़ा सा डिवाइड कर लेते हैं ताकि सबको मौका मिल सके और कोई नॉन मुस्लिम ये ना कह सके मैं आया था मुझे मौका नहीं मिला है। क्या कहते हैं, इनका पहला हक है यार, तो एग्री एग्री एग्री, ओए होए होए, एग्री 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 के मैं दिखाता जाता हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, सब एग्री कर लिया है, सबने एग्री कर लिया है, तो बस ठीक है, ठीक हो गया, सारे एग्री माशाअल्लाह, अक्सरियत जो है वो एग्री कर रही है, सबके कमेंट्स दिखाना भी मुश्किल हो जाएगा।
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, सब एग्री कर दिया भाई, अल्हम्दुलिल्लाह।
थैंक यू सो मच, आप लोगों ने फ़ौरन जो है वो अपना रिस्पॉन्स दिया, अपनी जजमेंट सुनाई, तो अक्सरियत जो है वो एग्री कर रही है, लिहाजा आज से इसको हम शुरू करते हैं। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे क्वेश्चन आंसर सेशन की स्ट्रीम, वैसे तो Qaiser_Ahmed_Raja साहब कर रहे हैं, Mufti_Yasir_Wajidi साहब करते हैं, हमारे दूसरे टीम के जो अहबाब हैं, सैम भाई को अक्सर आप इंशाअल्लाह स्ट्रीम्स में देखते रहते हैं, तो कुछ ना कुछ चलता रहता है। तो ओपन क्वेश्चन आंसर सेशन का जो सीन है ना, उसको भी हम आगाज करते हैं ताकि जो आप लोग बात करना चाहो उसको हम कर सकें। इसी चीज़ के साथ उम्मीद है आपको आज के प्रोग्राम का मजा आया होगा। थोड़ा सा मुख्तसर रखा है ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको सुन सकें, इसको शेयर करना है, इसको लाइक करना है और आपने मुस्तफ़ीद होना है और अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते जाना है। याद रखें, आप लोग सिर्फ सुन नहीं रहे, दीन के काम के अंदर खिदमत कर रहे हैं, और वो खिदमत कैसे है, आपने इसको शेयर करना है, जितने लोग सुनते हैं उसको लाइक करना है, अपने कमेंट्स के साथ मोटिवेट करना है, अपनी मौजूदगी का एहसास।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
ये सोशल मीडिया वॉर है, जब तक आप क्लिक करके अपनी मौजूदगी का एहसास नहीं दिलाएंगे, नहीं पता चलेगा, नहीं पता चलेगा कि आप लोग मौजूद हैं।
एग्जैक्टली जी।
बहुत शुक्रिया। ठीक है सैम भाई, इजाजत लें फिर दोस्तों से।
बिल्कुल, बिल्कुल आमिर भाई।
बहुत शुक्रिया। बड़ा माजरत चाहता हूँ जो बैक स्टेज पे लोग मौजूद हैं, बड़ा माजरत चाहता हूँ जो आना चाह रहे थे। आज हम प्रोग्राम को इसी जगह पर खत्म करते हैं। इंशाअल्लाह नॉन मुस्लिम्स को साथ जो आप प्रोग्राम करेंगे और आपके लिए रखेंगे। फी अमानिल्लाह, टेक केयर, अल्लाह हाफिज। गलती कोताही माफ़ कीजिएगा, अपना ख्याल रखें, खुशबाश रहें और क्यूट गर्ल को प्लीज़ ज़्यादा तंग मत कीजिएगा। बहुत आपका शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, फी अमानिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम।